हेलो बच्चों, वेलकम टू Amazon Academy. मैं हूं आपका टीचर AmanSingh. तो दोस्त, आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करने वाले हैं, एक ऐसा प्लान जिससे आप physics में 180 आउट ऑफ 180 लेके आ सकते हैं। तो देखो दोस्त, मैं फैक्चुअली और टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं आपको बताऊं तो ऐसा सुनने में जरूर लगता है कि सर 180 आउट ऑफ 180 मतलब तो ये आप बिल्कुल ही नॉनसेंस ही बात है। नहीं, बिल्कुल नॉनसेंस नहीं है, बिल्कुल प्रैक्टिकल बात है और ऐसा हुआ भी है। NEET 2022 में मेरे एक स्टूडेंट के 180 आउट ऑफ 180 आए हैं एंड that to उसी बच्चे के NEET 2021 में physics में 10 नंबर आए थे सिर्फ, और NEET 2022 में उसके 180 आउट ऑफ 180 आए, टोटल 695 आया, शायद 203 या 204 उसकी ऑल इंडिया रैंक भी आई। तो अगर कोई बच्चा इतना इंप्रूवमेंट कर सकता है तो आप भी कर सकते हैं, ठीक है। बस करना क्या होगा, एक पॉजिटिव इंटेंट के साथ, जो एक कई बार होता है हमारा एक बार रिजल्ट खराब हो जाता है तो अपन सोचते हैं यार मेरा तो शायद इस बार भी बहुत कम चांस है। ऐसा नहीं, आपका 100% चांस है। There are lots of lots of example मैंने देखे हैं कि, कि बच्चों ने तीसरे अटेम्प्ट में जाके, चौथे अटेम्प्ट में भी जाके बहुत सिर्फ सेलेक्ट नहीं हुए, टॉप किया है एग्जाम, ठीक है। तो कुछ बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बस अपना एटीट्यूड, आउटलुक एग्जाम को लेकर थोड़ा बदलना है। प्रिपरेशन एक डायरेक्शन में एक सही तरीके से करेंगे तो आपके मार्क्स जरूर अच्छे आएंगे और आपको एक बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है। मेरे हिसाब से बच्चा पार्टी किसी भी एग्जाम को देने के लिए तीन बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स होते हैं जो हमें पता होने चाहिए। तीन एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिनके हमें नजर होनी चाहिए, ठीक है। पहली बात ऑब्वियसली बात है प्रिपरेशन, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अगर मैं बात करूं तो NEET 2023 जो मुझे लगता है, ये कोई ऑफिशियल NEET की अपडेट नहीं है, but based on my experience और मेरी जो एक, मेरा जो खुद का पर्सनल विवेक है उसके हिसाब से मुझे लगता है इस साल सब कुछ सही रहा तो मई एंड तक आपका NEET का एग्जाम। तो मोटा मोटा अपन देखें प्रिपरेशन के लिए आपके पास अक्टूबर से लेके अप्रैल तक का समय है। एक बैलेंस वे में अगर आप प्रिपेयर करते हैं तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, इन चार महीने में फोकस करके आपको अपना सब्जेक्ट कंप्लीट करना है, ठीक है। फिर अगर आप जनवरी एंड तक एक अच्छी तरीके से अपना सब्जेक्ट कंप्लीट कर ले तो फेब मार्च में आपके रिवीजन्स होंगे, आपको रिवीजन करना चाहिए प्लस पार्ट टेस्ट। मान लीजिए फेब में पहले पंद्रह दिन में मैं तुमने इलेवेंथ की फर्स्ट बुक, जैसे अगर अपन बात करें सिलेबस के NEET के तो चार एनसीईआरटी लग रही है, इलेवेंथ में दो एनसीईआरटी, ट्वेल्थ में दो एनसीईआरटी, तो पहले पंद्रह दिन में तुम मान लो एनसीईआरटी पार्ट वन कर लिया, पूरा मैकेनिक्स और फ्लूइड वाला पार्ट।
तो उसका आपने पार्ट टेस्ट दिया, टॉपिक वाइज टेस्ट भी दिया और पार्ट टेस्ट भी दिए, मतलब इसमें आपको रिवीजन भी करते रहना है और पार्ट चैप्टर वाइज और पार्ट वाइज टेस्ट भी देते रहना है। फिर सेकंड हाफ में मान लो एनसीईआरटी पार्ट टू कर लिया, वो कर लिया, तो मतलब इन दो महीनों में आपको हर एक चैप्टर का चैप्टर स्पेसिफिक टेस्ट और पूरे पूरे पार्ट का भी टेस्ट और सारे के सारे पार्ट को एक बहुत अच्छे से रिवाइज कर लेना है अगर आप एक बहुत अच्छा स्कोर चाहते हैं तो। एंड फरवरी को मुझे लगता है कि फुल आपको fullsyllabus टेस्ट पे समय देना चाहिए, fullsyllabus टेस्ट देते रहना है और डेली आपने को क्या करना है, फॉर्मूला रिविजन्स करने हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट या फिर जो भी आप fullsyllabus टेस्ट देंगे उसमें देखेंगे जिस पर्टिकुलर टॉपिक के सवाल आपसे ज्यादातर गलत हो रहे हैं उन सारे टॉपिक्स को आप रिवाइज करते रहेंगे। तो अप्रैल में रिवीजन का ये रहेगा। मई के जो, ठीक है, मई का महीना भी रहेगा बट उसको अपन अभी बफर लेके चल रहे हैं कि भाई कुछ गलतियां हो गई, अपन परफेक्ट प्लान के हिसाब से चल भी तो नहीं पाते थे, सिंसियर है नहीं बचपन से, तो मैं वो पंद्रह बीस दिन का बफर कर लेके मैं चल रहा हूं कि अभी भी मान लो तुमने से कुछ गलतियां हो गई तो पंद्रह बीस दिन का जो बफर है उसमें तुम उस चीज को भी कवर अप कर दोगे। तो अगर आप एक अच्छी तरह सीरियस NEET एस्पिरेंट है तो बच्चा आपको ये प्लान फॉलो करना चाहिए। अपनी पढ़ाई को इस तरीके से सिस्टमाइज करिए कि आपका जनवरी एंड तक सिलेबस कंप्लीट हो जाए, कंप्लीट physics chemistry biology. फिर फेब और मार्च में आप रिवीजन और पार्ट टेस्ट करेंगे और अप्रैल में fullsyllabus टेस्ट। और आपको लगता है कि सर मेरे से अकेले खुद नहीं हो पा रहा है, मुझे एक ड्राइविंग फोर्स चाहिए होता है, एक पर्टिकुलर शेड्यूल मिल जाए, आप बता दो किस तरीके से prepare करें ताकि जनवरी एंड तक अपना सिलेबस कंप्लीट हो जाए। इसके लिए बच्चे मैं ये कहूंगा या तो आप खुद से कर लो वो भी अच्छा है, और नहीं तो आप यहाँ पे Amazon Academy के चैनल पे आके सब्सक्राइब कर लो और मेरा प्लेलिस्ट फॉलो कर लो। मैं जनवरी एंड तक आपका हर हालत में हंड्रेड परसेंट लिख के दे रहा हूँ, पूरा complete syllabus, detailed complete syllabus करा दूंगा। फिर फेब एंड मार्च में डेली वन शॉट हुआ करेंगे, चैप्टर वाइज डेली टेस्ट हुआ होगा और हर एक वीक के एंड पे पार्ट, हर वीक एंड पे मतलब हर सात दिन पे एक पार्ट टेस्ट लूंगा मैं आपका। डेली वन शॉट वीडियो दूंगा चैप्टर वाइज और उनके टेस्ट कराऊंगा मैं आप लोगों को। फेब और मार्च पूरा दो महीने रिगरस रिवीजन और टेस्ट चलेंगे। फिर अप्रैल में आपको डेली मैं fullsyllabus टेस्ट कराऊंगा और यूट्यूब पे ही उन टेस्ट के क्या करूंगा, डिस्कशंस करूंगा, फॉर्मूला शीट्स दूंगा, वो सब आपको करके आना होगा। तो या तो आप खुद से कर लें, लेकिन प्लान आपको यही फॉलो करना है, इस तरीके से करोगे, because अगर आप मान लो सिलेबस ही अपना अप्रैल में जाके खत्म कर रहे हो तो सर्टनली आप अगर रिवाइज नहीं करोगे तो कुछ पार्ट ऐसे भी होंगे जो आपने तीन महीने, चार महीने और छह महीने पहले पढ़े हो, तो ऑब्वियसली इतना कॉम्पिटिशन हो गया कि भाई छह सौ नंबर नहीं लाओगे तो आपका सिलेक्शन नहीं होना। तो आपको इतना रिवीजन तो रिक्वायर्ड है ही है, तो इस चीज को आप इस तरीके से फॉलो करें, ठीक है।
लग जाए मेरे साथ, जनवरी एंड तक मैं आपका सिलेबस कंप्लीट करा दूंगा, फेब और मार्च में आपके रिवीजन और पार्ट टेस्ट होंगे और अप्रैल में fullsyllabus टेस्ट होंगे। तो दिस इज द प्लान जिसको आप फॉलो करके हर एक बच्चा, भाई 180 नहीं भी आए ना तो 160 नंबर तो आएंगे ही आएंगे, बस ईमानदारी से बच्चे फॉलो करना है, ठीक है। मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा इस चीज़ को, मैं बताना चाहें, आप चाहें तो खुद भी अगर प्रिपेयर कर रहे हैं या कहीं और से भी प्रिपेयर कर रहे हैं, किसी और टीचर से भी कर रहे हैं, तो ये कीप इन, ये माइंड में जरूर रखें। और मैं बहुत प्रैक्टिकल बात कह रहा हूँ यार, अगर बात तो जनवरी एंड में तुमने फर्स्ट टाइम सिलेबस एंड नहीं किया, फिर फेब और मार्च इन दो महीनों में हर दिन लगभग लगभग एक चैप्टर कंप्लीट नहीं कर रहे हो, उनके क्वेश्चन टेस्ट सॉल्व नहीं कर रहे हो और पार्ट टेस्ट नहीं दे रहे हो, तो अप्रैल में आप fullsyllabus टेस्ट तो दे नहीं पाओगे। और जितने आप fullsyllabus टेस्ट देते हो आपको मालूम है उतना ही आपका स्कोर इंप्रूव होता है, उतना ही आपका कॉन्फिडेंस इंप्रूव होता है। तो this is the practical way जिससे आप कर सकते हैं, कहीं से भी करें वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फॉलो ये करना ये इंपॉर्टेंट है। और अगर कहीं से आपको नहीं मिल रहा तो मैंने बता दिया कि मैं यूट्यूब पे अपनी सीरीज चला रहा हूँ free of cost, practice session daily कराता हूँ Amazon Academy के प्लेटफॉर्म पे फ्री ऑफ कॉस्ट, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। डेली मेरी क्लासेस रहती हैं मॉर्निंग 11 ए एम पे, ठीक है। तो यही एक छोटी सी अपडेट थी आप लोग के लिए। टाटा बाय बाय, जय हिंद, thank you guys, that's all, जय हिंद।